Hello friends, so welcome back to my YouTube channel. So आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पे Book Donation System Project के बारे में, जो कि PHP और MySQL और थोड़ा बहुत JavaScript का यूज करके यहाँ पे बनाया गया है। तो ये project है जिसमें क्या कर सकते हैं कि डोनर है जो बुक को डोनेट कर सकता है और बुक को रिसीव करने वाला यानी सीकर है वो बुक को रिसीव कर सकता है। यहाँ पे एडमिन पैनल भी दिया हुआ है जिसमें एडमिन से रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं, जैसे डोनर को ऐड करना, डोनर को डिलीट करना, डोनर को ब्लॉक करना, और यहाँ पे एनालिटिक्स यानी ऑप्शन दिया गया है कि यहाँ पे देख सकते हैं कि टॉप डोनर कौन है, टॉप सीकर कौन है यहाँ पे, और मोस्ट डिमांडेड बुक कौन सी है। तो ये सारी चीज़ें हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये एक पेड project है, मैं यहाँ पे डेमो वीडियो आपको बताऊंगा, यानी कि आपको इस पूरे project को मैं यहाँ पे रन करवा के बताऊंगा आपको इस project में यानी कि क्या मैंने बनाया है, क्या आपको मिलने वाला है, कैसा ये project है, कैसे ये काम करता है, ये सारी चीज़ें इसमें हम यहाँ पे बात करेंगे। और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इस project को अगर आप लेते हैं तो इसके साथ में आपको क्या-क्या मिलने वाली हैं, और ये सारी चीज़ें मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी यहाँ पे प्रोवाइड कर दी है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक कर सकते हैं। लेकिन इन सबसे पहले हम यहाँ पे डेमो वीडियो देखते हैं ताकि आपको आइडिया लग सके कि कैसा project आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो चलिए डेमो वीडियो यहाँ पे देखते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये यहाँ पे होम पेज है, आप कह सकते हो जो मेन पेज है, और ये एक Book Donation System Project है जो कि PHP MySQL में बनाया है। इसका नाम यहाँ पे विद्याधन दिया गया है, नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, it doesn't matter. लेकिन ये एक Book Donation System है जिसमें डोनर बुक डोनेट कर सकता है और सीकर है यानी रिसीवर है जो बुक को रिसीव कर सकता है। ऑलराइट, तो ये होम पेज है। यहाँ पे तीन ऑप्शंस दिए गए हैं हमें, एडमिन लॉगिन के लिए, डोनर लॉगिन के लिए और सीकर लॉगिन के लिए, यानी जो बुक को रिसीव करने वाला है उसके लॉगिन के लिए। यहाँ पे हमने कुछ इस तरीके से बनाया है। ये स्लाइडर है और काफ़ी अच्छा स्लाइडर है यहाँ पे, तो ये ऑटोमेटिकली मूव करता रहता है। और नीचे हमने कुछ यहाँ पे सिंपल सा होम पेज बनाया हुआ है, इमेजेस वगैरह डाली हुई है यहाँ पे, how you can reach our contact वगैरह यहाँ पे हमने दिया हुआ है, एड्रेस वगैरह। यहाँ पे गूगल मैप आपको दिखाई देगा, ये अभी नेट से कनेक्टेड नहीं है इसलिए गूगल मैप नहीं दिखा रहा है। तो आप जो एड्रेस है उसका यहाँ पे लोकेशन भी आपको यहाँ पे लाइव गूगल मैप पे दिखाएगा। फिलहाल ये इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है इसलिए यहाँ पे दिखा नहीं रहा है गूगल मैप। ऑलराइट, सिंपल सा हमने होम पेज बनाया हुआ है। तो अब हम चलते हैं यहाँ पे वन बाय वन एक्टिविटीज़ देखते हैं। सबसे पहले हम लॉगिन करते हैं यहाँ पे एडमिन लॉगिन। तो मैं जैसे ही एडमिन लॉगिन पे क्लिक करूंगा तो ये यहाँ पे खूबसूरत सा पेज ओपन हो जाएगा जिसमें कि एडमिन है वो लॉगिन कर सकता है। और एडमिन के लिए हमने रजिस्टर का ऑप्शन नहीं दिया है क्योंकि यूजुअली एडमिन एक ही होता है, तो उसके आईडी पासवर्ड आप यहाँ से जाके देख सकते हैं। डेटाबेस में एडमिन्स नाम के टेबल में जाएंगे तो यहाँ पे एडमिन की डिटेल में आप देख सकते हैं इसकी ईमेल आईडी ये है और इसका पासवर्ड ये है। तो मैं यहाँ पे एडमिन से लॉगिन करूँगा और एडमिन से लॉगिन करूँगा तो यहाँ पे करेक्ट ईमेल आईडी और पासवर्ड आप डालेंगे तभी ये लॉगिन होगा। मान लीजिए मैं रॉन्ग आईडी पासवर्ड कुछ भी एंटर करूँगा तो ये यहाँ पे लॉगिन नहीं होगा, आपको बोलेगा प्लीज़ एंटर करेक्ट ईमेल और पासवर्ड। कहने का मतलब यह है कि आप करेक्ट ईमेल आईडी और करेक्ट पासवर्ड है वो एंटर करोगे तभी ये लॉगिन होगा। जैसे ही मैं लॉगिन पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं ये लॉगिन पे यहाँ पे चला जाएगा। ऑलराइट, तो इस टेक्स्ट पे मत जाइए, ये मैंने चेंज करा नहीं है, ये कोई पहले वाला project का टेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिख लिया, डमी टेक्स्ट है तो इसको मैं चेंज कर दूंगा। फिलहाल इस पे आप नहीं जाइए, इसको इग्नोर कर सकते हैं, या आप इसकी जगह कोई भी आपका खुद का टेक्स्ट आप ऐड करना चाहें तो वो कर सकते हैं। ऑलराइट, तो ये हो गया हमारा डैशबोर्ड पेज, यानी मेन पेज है, ठीक है, जिसको डैशबोर्ड भी आप बोलते हैं, एडमिन डैशबोर्ड। एडमिन से हमने लॉगिन किया हुआ है, यहाँ पे एडमिन का वो नेम भी दिखा रहा है। ऑलराइट, तो यहाँ पे हमने कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे व्यू डोनर। अगर हम व्यू डोनर पे क्लिक करेंगे तो जितने भी डोनर्स हैं उनकी डिटेल्स, उनकी लिस्ट आपको यहाँ पे दिखाई देगी। और यहाँ पे आपको एक्शन में एक बटन भी दिखाई दे रहा है जो कि है ब्लॉक या अनब्लॉक करने का, यानी अब ये ब्लॉक करने का ऑप्शन है। जैसे इस पे आप क्लिक करेंगे तो ये डोनर है वो ब्लॉक हो जाएगा, यानी ये बुक डोनेट नहीं कर सकेगा। ऐसे ही कुछ ब्लॉक कर रखे हैं तो अनब्लॉक का ऑप्शन आ रहा है, जैसे इन पे आप क्लिक करेगा तो ये अनब्लॉक हो जाएगा ये डोनर, यानी ये फिर से बुक डोनेट कर सकता है। यानी कि हम डोनर्स को एडमिन है जो ब्लॉक भी कर सकता है और अनब्लॉक भी कर सकता है। ऑलराइट, इसी तरीके से हम यहाँ पे सीकर का ऑप्शन, व्यू सीकर का ऑप्शन दिया गया है, जिसमें जो भी सीकर्स हैं यानी बुक रिसीव करने वाले हैं उनकी डिटेल्स, उनके लिस्ट यहाँ पे आपको दिखाई देगी। सेम डोनर की तरह यहाँ पे जो बुक सीकर्स हैं उनको भी आप ब्लॉक और अनब्लॉक कर सकते हैं। अगर हम बुक सीकर को ब्लॉक कर देते हैं तो वो बुक को बुक को सीक करने के लिए यानी बुक रिसीव करने के लिए रिक्वेस्ट नहीं डाल सकता है, वो ब्लॉक हो जाएगा। फिर उसको अनब्लॉक कर देंगे तो वो अनब्लॉक भी हो सकता है। तो ये सारा एडमिन कर सकता है। <coughs> नेक्स्ट है यहाँ पे ऐड कैटेगरी, यानी जो बुक है उनकी कैटेगरीज हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं कि कौन कौन सी कैटेगरीज की बुक हैं, तो वो एडमिन यहाँ पे बुक की कैटेगरी ऐड कर सकता है। जैसे इसमें कुछ भी ऐड करेगा, कोई भी बुक की कैटेगरी, लेट से अकाउंट, साइंस, मैथ, जो भी है, फिजिक्स, तो जो भी कैटेगरीज हैं वो आप यहाँ पे ऐड कर सकता है एडमिन। और ऐड कैटेगरी पे जैसे ही क्लिक करेगा तो कैटेगरी ऐड हो जाएगा। <coughs> ऑलराइट, जैसे मैं डेटाबेस में अगर दिखाऊं तो मैंने कुछ कैटेगरीज ऑलरेडी ऐड कर रखा है, तो इसके लिए कैटेगरीज नाम के टेबल है, जैसे देख सकते हो programming languages, account, science, NCERT, math etcetera. तो जो भी ये कैटेगरीज हैं वो यहाँ पे आप ऐड कर सकता है एडमिन। इसके बाद है एनालिटिक्स का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, यानी यहाँ पे जो एडमिन है वो एनालिटिक्स चेक कर सकता है इसका कि टॉप डोनर्स कौन है, यहाँ पे टॉप सीकर कौन है और टॉप डिमांडेड बुक की कैटेगरी कौन सी है। तो ये चीज़ें हैं जो रियल टाइम पे फैच हो रही हैं डेटाबेस से।
टॉप डोनर यहाँ पे कौन है जिसने सबसे ज़्यादा बुक डोनेट की है, तो उसकी डिटेल्स यहाँ पे आपको दिखा देगा। इसी तरीके से टॉप सीकर कौन है जिसने सबसे ज़्यादा बुक रिसीव की है, वो यहाँ पे आपको दिखा देगा। और टॉप डिमांडेड कैटेगरी कौन सी है, यानी जो सबसे ज़्यादा डिमांड में है वो बुक, वो कैटेगरी कौन सी है, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें हैं जो एनालिटिक्स में हमने यहाँ पे दिखा रखी है। तो ये एडमिन चेक कर सकता है ये सारी चीज़ें, यानी एडमिन क्या क्या कर सकता है, डोनर्स को व्यू कर सकता है, ब्लॉक अनब्लॉक कर सकता है, सीकर को व्यू कर सकता है, ब्लॉक अनब्लॉक कर सकता है, कैटेगरी ऐड कर सकता है किसी बुक की, और एनालिटिक्स है वो यहाँ पे चेंज कर सकता है। और यहाँ पे लॉग आउट का ऑप्शन दिया है, जैसे इस पे मैं क्लिक करूँगा तो वो लॉग आउट हो जाएगा और वापस से होम पेज पे रीडायरेक्ट कर देगा। तो ये तो हो गया यहाँ पे एडमिन की एक्टिविटीज़, एडमिन क्या क्या कर सकता है, एडमिन के पास क्या क्या फंक्शनलिटी है। ऑलराइट, अब हम यहाँ पे देखते हैं डोनर लॉगिन। जैसे मैं डोनर लॉगिन पे जाऊँगा तो अगेन यहाँ पे डोनर लॉगिन के लिए पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे डोनर अब रजिस्टर भी कर सकता है। अगर इसने पहले लॉगिन करने से पहले आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, अगर रजिस्टर नहीं किया है तो यहाँ पे रजिस्टर हेयर पे क्लिक करके ये रजिस्टर कर सकता है डोनर को। और डोनर को मतलब खुद से रजिस्टर करना होगा। अगर आप बुक डोनेट करना चाहेंगे तो पहले आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, उसके बाद ही तो आप लॉगिन कर पाएंगे। तो आपने रजिस्टर कर रखा है तो आप लॉगिन हेयर पे क्लिक करके यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। फिलहाल मैंने कुछ डोनर्स हैं वो रजिस्टर कर रखे हैं, तो मैं डोनर्स नाम की टेबल में जाके उनकी डिटेल्स चेक कर सकता हूँ। जैसे मान लीजिए ये रोहित शर्मा नाम का डोनर है, इसकी ईमेल आईडी ये है, इसका पासवर्ड ये है, तो मैं इससे यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ एज ए डोनर। ऑलराइट, <coughs> तो मैंने यहाँ पे इस डोनर से मैं लॉगिन करूँगा। अगेन आप करेक्ट ईमेल आईडी और पासवर्ड एंटर करेंगे तभी ये सक्सेसफुल यहाँ पे लॉगिन होगा। तो ये लॉगिन हो गया एज ए डोनर। यहाँ पे देख सकते हैं डोनर का नाम यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, यानी आप बुक डोनेट करना चाहेगा कोई भी तो अपने आप को रजिस्टर करेगा, फिर यहाँ पे लॉगिन करेगा। तो यहाँ पे मैंने कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे डोनेट बुक, यानी अब वो बुक डोनेट करना चाहता है, कोई भी डोनर है, अपने आप को उसने रजिस्टर किया, फिर उसने लॉगिन कर लिया, तो वो डोनेट बुक पे क्लिक करके बुक को डोनेट कर सकता है। तो यहाँ पे बुक डोनेट करना चाहेगा तो उसके लिए उसको कैटेगरी सेलेक्ट करनी पड़ेगी। अब ये वो ही कैटेगरी है जो एडमिन ने ऐड कर रखी है, वो सारी कैटेगरीज डेटाबेस से रियल टाइम पे फैच हो रहा है। जैसे आप देखोगे कैटेगरीज में अगर हम जाएंगे तो जो भी कैटेगरीज है यहाँ पे जो एडमिन ने ऐड की हुई है वही कैटेगरी है यहाँ पे ऑटोमेटिक दिखा रहा है। ऑलराइट, तो उसको कैटेगरी सेलेक्ट करना होगा कि कौन सी कैटेगरी की बुक वो डोनेट करना चाहता है। लेट्स से साइंस, बुक का नाम वहाँ पे आपको कोई भी लैंग्वेज, कोई भी बुक का नाम जो <coughs> बुक आप डोनेट करना चाहते हैं वो यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना होगा, और नंबर ऑफ क्वांटिटी कितना आप डोनेट करना चाहते हैं वो यहाँ पे आपको देना होगा। तो जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे उसकी रिक्वेस्ट चली जाएगी, यानी जो बुक डोनेशन की रिक्वेस्ट है जो डोनेट करने वाले ने, डोनर ने यहाँ पे रिक्वेस्ट जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेगा तो वो रिक्वेस्ट चली जाएगी कि मैं लेट से ये बुक फलाना कैटेगरी की बुक है और ये बुक का नाम है, ये मैं डोनेट करना चाहता हूँ।
तो जो रिक्वेस्ट चली जाएगी तो वो डोनर है जो रिक्वेस्ट डाल देगा। तो अब जो सीकर्स हैं, जितने भी सीकर्स हैं जो बुक रिसीव करना चाहते हैं वो लॉगिन करेंगे और रजिस्टर करेंगे अपने आप को, लॉगिन करेंगे तो वो सबके पास वो रिक्वेस्ट दिखाई देगी कि फलाना नाम का डोनर है और ये एक बुक है, ये कैटेगरी है, इसको ये डोनेट करना चाहता है। तो जो भी रिसीव करना चाहेगा उसको वो सीक कर लेगा, यानी रिक्वेस्ट डाल देगा कि यस मैं इस बुक को रिसीव करना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा यहाँ पे सीकर की एक्टिविटी जो मैं अभी आपको बताऊंगा। तो इस तरीके से बुक डोनेट कर सकते हैं, मैं आपको यहाँ पे करके नहीं बता रहा, सिंपल ये आप फिल करोगे, सबमिट पे क्लिक करोगे तो रिक्वेस्ट यहाँ पे चली जाएगी। इसी तरीके से सीक रिक्वेस्ट है, यानी सीकर रिक्वेस्ट सॉरी, यानी मान लीजिए आपने एक बुक है वो डोनेट करने के लिए यहाँ पे आपने डाल दिया कि मैं इस बुक को डोनेट करना चाहता हूँ। अब उस बुक के लिए कौन कोई भी रिक्वेस्ट तो आएंगे ना कि जो बुक को रिसीव करना चाहेगा वो रिक्वेस्ट डालेगा। तो यहाँ पे आप चेक करोगे सीकर रिक्वेस्ट पे जाके कि कोई भी बुक को रिसीव करने वाले की रिक्वेस्ट यहाँ पे आई है क्या, तो वो यहाँ पे आपको दिखाएगा। फिलहाल कोई भी रिक्वेस्ट आपके पास नहीं है इसलिए यहाँ पे कुछ भी नहीं दिखा रहा। चलो मैं आपको एक बुक डोनेट करके ही बता देता हूँ। लेट से मैं एन अकाउंट्स या अकाउंट, लेट से मैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बुक है वो डोनेट करना चाहता हूँ और लेट से मैं यहाँ पे बुक का नाम कुछ भी दे सकता हूँ, लेट से डेटा स्ट्रक्चर, ठीक है, डेटा स्ट्रक्चर। और मान लीजिए मैं एक बुक डोनेट करना चाहता हूँ, तो जैसे ही मैं सबमिट पे क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हो रिक्वेस्ट सबमिटेड सक्सेसफुली, यानी अब ये डोनर ने एक बुक रिक्वेस्ट डाल दी कि वो बुक डोनेट करना चाहता है, ठीक है। तो फिलहाल अब यहाँ पे मैं सीकर्स रिक्वेस्ट पे जाऊंगा तो अभी इसके पास कोई रिक्वेस्ट नहीं है, यानी बुक को डोनेट करना चाहता है, लेकिन उस बुक को रिसीव करने के लिए किसी ने अभी रिक्वेस्ट नहीं डाली है। जैसे कोई रिक्वेस्ट डालेगा तो वो रिक्वेस्ट सारी आपको यहाँ पे दिखाई देंगी और फिर उनको आप एक्सेप्ट और रिजेक्ट कर सकते हैं। तो वो सारी चीज़ें आपको दिखाई देंगी जब कोई उस बुक के लिए रिक्वेस्ट डालेगा। तो मैं फिलहाल इसको लॉग आउट कर देता हूँ और मैं एज ए सीकर यहाँ पे लॉगिन करता हूँ। तो मैं सीकर लॉगिन पे जाऊँगा और मैं as a seeker late से यहाँ पे मैं लॉगिन करता हूँ। एक मैंने सीकर है जो आप यहाँ पे देख सकते हो, सीकर्स नाम के टेबल में जाके आप चेक कर सकते हो। तो मैं इससे लॉगिन कर लेता हूँ और इससे मैं अगर लॉगिन करूँगा तो अब मैंने जितना बताया था कि जो भी डोनर बुक डोनेट करना चाहता है, जो भी रिक्वेस्ट डाली है डोनर ने, वो सारी सीकर यहाँ पे चेक कर सकता है। जैसे ही सीकर लॉगिन करेगा तो इसके पास एक सिंपल सा ओपन हो जाएगा डैशबोर्ड, जिसमें सर्च बुक यहाँ पे ऑप्शन आएगा, यानी एक सर्च कंसोल दिया गया है। यानी सीकर है, कोई बुक मान लीजिए मुझे बुक चाहिए तो मैंने लॉगिन किया यहाँ पे एज ए सीकर। अब मैं सर्च तो करूँगा कि मुझे कौन सी कैटेगरी की बुक चाहिए, लेट से मुझे साइंस की बुक चाहिए, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बुक चाहिए, तो मैं सर्च करूँगा पहले। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा, ये एक कैटेगरीज है जो मैं सर्च करूँगा। लेट से मैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बुक है वो मैं सर्च करना चाहता हूँ। तो जैसे ही मैं कैटेगरी सेलेक्ट करूँगा और मैं सर्च बुक पे करूँगा तो जितनी भी रिक्वेस्ट यहाँ पे डोनर की है, जो कोई बुक डोनेट करना चाहता है, वो सारी यहाँ पे दिखाई देगा। ये देख सकते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, कोई रोहित टेस्ट डोनर नाम का एक डोनर है जो एक बुक को डोनेट करना चाहता है, बुक का नाम है सी लैंग्वेज।
इसी तरीके से एक रोहित शर्मा नाम का कोई डोनर है, वो एक बुक डोनेट करना चाहता है सी लैंग्वेज की। इसी तरीके से यहाँ पे डेटा स्ट्रक्चर जो जस्ट अभी हमने डोनेट करने के लिए रिक्वेस्ट डाली थी कि रोहित शर्मा नाम का डोनर है जो एक बुक डोनेट करना चाहता है, बुक का नाम क्या है, डेटा स्ट्रक्चर। कैटेगरी सबकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है क्योंकि हमने सर्च ही प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का किया है। तो अब मान लीजिए मुझे डेटा स्ट्रक्चर की ये बुक है जो कि रोहित शर्मा नाम का डोनर है, उसने रिक्वेस्ट डाली है डोनेट करने के लिए, तो ये बुक मुझे चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, इस पर रिक्वेस्ट पे क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैंने रिक्वेस्ट बुक पे क्लिक किया, यानी ये बुक मुझे चाहिए, तो मैंने इसके लिए रिक्वेस्ट किया है, ठीक है। तो मेरी जो रिक्वेस्ट है वो माई रिक्वेस्ट पे मैं जाके चेक कर सकता हूँ कि इतनी सारी रिक्वेस्ट है जो मैंने की है पहले बुक के लिए। अभी फ़िलहाल हमने किया था वो देख ली, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, डेटा स्ट्रक्चर, और इसका डोनर कौन है, रोहित शर्मा है। और रिक्वेस्ट यहाँ पे सेंड कर, मतलब रिक्वेस्ट भेज चुके हैं हम अभी, ये करंट स्टेटस आपको दिखा रहा है। तो अभी ये यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंड किया हमने, अभी उसको, अब मान लीजिए इसने डोनर के पास वो रिक्वेस्ट चली गई होगी, अब उसको वो रिक्वेस्ट, बहुत सारी रिक्वेस्ट आ सकती है उसके पास किसी बुक के लिए, तो किसी एक को अप्रूव करेगा, एक बुक डोनेट करना चाहता है तो किसी एक को ही तो अप्रूव करेगा, बाकी को रिजेक्ट कर देगा। तो आपका जो अभी जो रिक्वेस्ट आपने की है बुक के लिए, डेटा स्ट्रक्चर के नाम के लिए, उसके लिए रिक्वेस्ट का स्टेटस क्या है, करंट स्टेटस, कि आपने रिक्वेस्ट भेज दी है, लेकिन अभी वो अप्रूव नहीं हुए, अप्रूव हुई है या रिजेक्ट हुई है, वो बाद में पता चलेगा। तो ये बटन क्या है मैं बाद में बताऊंगा, पहले मैं इसको क्या करूंगा, लॉग आउट कर दूंगा। अब फिर से मैं डोनर लॉगिन करूंगा एज ए डोनर, क्योंकि अब मैं वो दिखाना चाह रहा हूं कि जो रोहित नाम का एक डोनर था जिसने यहाँ पे डेटा स्ट्रक्चर की बुक को डोनेट करने के लिए रिक्वेस्ट यहाँ पे डाली थी, तो अब वो यहाँ पे मैं लॉगिन करूंगा। तो मैं डोनेट तो कर सकता हूँ बुक इस तरीके से। अब मैं सीकर रिक्वेस्ट पे जाऊंगा, फिलहाल यहाँ पे कुछ भी नहीं दिखा रहा था पहले, लेकिन अब एक रिक्वेस्ट आ चुकी है, यानी जो अपने डेटा स्ट्रक्चर की बुक है, जो रोहित शर्मा नाम का डोनर है उसने रिक्वेस्ट डाली थी, उसके लिए एक रिक्वेस्ट आ चुकी है। देखो ये लैंग्वेज है, ये कैटेगरी है और ये बुक का नाम है, और कोई आपके पास एक रिक्वेस्ट आई है, उसका करंट स्टेटस क्या है, नॉट अप्रूव्ड, यानी अभी वो अप्रूव नहीं की गई, उस पर कोई एक्शन नहीं लिया गया है। तो आपके पास अब ऐसे बहुत सारी रिक्वेस्ट हो सकती है, तो आप एक बुक डोनेट करना चाहेंगे तो किसी, किसी एक रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेंगे, बुक तो किसी एक को ही देंगे ना, बहुत सारे रिक्वेस्ट आ सकते हैं, किसी एक को बुक देंगे। तो यहाँ पे आप उसको एक को अप्रूव करोगे, बाकी को रिजेक्ट कर सकते हो। आप चाहो तो इसको रिजेक्ट कर सकते हो, चाहो तो इसको अप्रूव कर सकते हो। मान लीजिए मैं इसको यहाँ पे अप्रूव कर देता हूँ, ठीक है, तो मैंने इसको अप्रूव कर दिया, यानी जो बुक चाहता है जो सीकर, उसकी रिक्वेस्ट को मैंने अप्रूव कर दिया। तो अब वो रिक्वेस्ट यहाँ से चली जाएगी और मैं इसको लॉग आउट कर दूंगा। अब मैं फिर से सीकर से लॉगिन करूंगा जिसने बुक के लिए यहाँ पे रिक्वेस्ट डाली थी कि मुझे बुक चाहिए, तो वो जो सीकर मैंने पहले लॉगिन किया था उसी से मैं अब लॉगिन करूंगा।
ठीक है, तो अब मैं माय रिक्वेस्ट में जाऊंगा तो आप नीचे देख पाओगे यहाँ पे जो ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस कैटेगरी की डेटा स्ट्रक्चर की बुक थी, जो रोहित शर्मा डोनर है वो डोनेट करना चाहता है, उसकी रिक्वेस्ट पहले यहाँ पे करंट स्टेटस क्या था, रिक्वेस्ट सेंट, लेकिन अब क्या आ रहा है, रिक्वेस्ट अप्रूव्ड, यानी आपकी रिक्वेस्ट है वो डोनर ने अप्रूव कर दी है, आप, आप बुक को रिसीव कर सकते हो। तो ये बटन क्या है डोनर डिटेल वाला, ये मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि जैसे ये बटन क्या है, अभी देखो ये रिक्वेस्ट यहाँ पे सेंड की गई है, इसको अप्रूव नहीं किया गया है, या तो इसको रिजेक्ट कर दिया है, ठीक है, मतलब इसको अप्रूव नहीं किया। तो जब तक रिक्वेस्ट को डोनर अप्रूव नहीं करेगा, मान लीजिए मुझे बुक चाहिए, मैंने रिक्वेस्ट भेजी, तो उसको वो अप्रूव करेगा नहीं, या तो रिजेक्ट कर देगा या अप्रूव नहीं करेगा, तब तक ये बटन एक्टिवेट नहीं होगा। लेकिन जब डोनर आपकी रिक्वेस्ट को अप्रूव कर देगा तो आपको ये बटन एक्टिवेट हो जाएगा, जो कि है व्यू डोनर, डोनर डिटेल। यानी जब आपकी रिक्वेस्ट अप्रूव हो गई तो डोनर की डिटेल्स तो आप चेक करना चाहोगे ना कि उसका क्या एड्रेस है, क्या मोबाइल नंबर है, ताकि आप उससे कांटेक्ट करके बुक को ले सकते हैं किसी एड्रेस पे जाके। तो ये बटन तभी एक्टिवेट होगा जब आपकी रिक्वेस्ट को अप्रूव कर देगा डोनर, अदरवाइज ये बटन एक्टिवेट नहीं होगा। तो पहले ये बटन देखो डिसेबल था, लेकिन अब आपकी रिक्वेस्ट है जो अप्रूव हो चुकी है, तो ये व्यू डिटेल नाम का जो बटन है वो एक्टिवेट हो चुका है। इस पे आप क्लिक करेंगे तो जो भी इस बुक का डोनर था जिसके लिए आपने रिक्वेस्ट डाली थी उसकी डिटेल्स यहाँ पे आपको दिखा देगा। Name Rohit Sharma, email ID ये है, मोबाइल नंबर ये है, इसका एड्रेस ये है। तो आप इससे कॉन्टैक्ट करके उस बुक को, अ, रिसीव कर सकते हैं। और मैं फिर वापस से डैशबोर्ड पे जा सकता हूँ। तो इस तरीके से यहाँ पे ये सीकर डैशबोर्ड है, यहाँ पे वो बुक को सर्च करेगा, रिक्वेस्ट डालेगा, खुद की रिक्वेस्ट है उसका स्टेटस आपको सारा यहाँ दिखाई देगा। लॉग आउट कर सकते हैं। डोनर का मैंने बताया कि डोनर किस तरीके से यहाँ पे बुक डोनेट कर सकता है, जो भी सीकर्स की रिक्वेस्ट आती है उनको अप्रूव कर सकता है या रिजेक्ट कर सकता है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हैं। और इसी तरीके से एडमिन लॉगिन करके मैंने आपको बताया था कि एडमिन क्या कर सकता है, एडमिन, अ, डोनर्स को लिस्ट चेक कर सकता है, व्यू कर सकता है, उनको ब्लॉक अनब्लॉक कर सकता है। इसी तरीके से सीकर, उम, को लिस्ट की चेक कर सकता है, सीकर की लिस्ट, और उनको ब्लॉक अनब्लॉक कर सकता है। एनालिटिक्स देख सकता है, कोई भी नई कैटेगरी यहाँ पे ऐड कर सकता है। अ, तो ये सारे फंक्शनलिटी थे। तो एक सिंपल सा project था जिसका नाम विद्याधन है, जिसको आप book donation system project भी कह सकते हैं, जो कि PHP और MySQL में बनाया गया है। तो बेसिकली क्या है, इसमें बुक को डोनेट कर सकता है डोनर और सीकर है वो बुक को रिसीव कर सकता है। एक एडमिन पैनल भी यहाँ पे दिया गया है जिससे एडमिन की एक्टिविटीज वो एडमिन परफॉर्म कर सकता है। तो मैं आशा करूंगा कि ये डेमो वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अब हम बात कर लेते हैं इस project के बारे में।
तो जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, ये project एक पेड project है और इसका जो सारा complete source code देख सकते हैं, ये मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, जिसमें देखो एडमिन फंक्शनल एडमिन यहाँ पे है, एक पैनल यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हो एडमिन से रिलेटेड सारी फाइल्स यहाँ पे हैं। इसी तरीके से यहाँ पे डोनर है, डोनर की सारी फाइल्स यहाँ पे है। इसी तरीके से सीकर है और सीकर की सारी फाइल यहाँ पे। तो काफ़ी सही project है और ये पूरा project है, पूरा कोड है जो मैंने खुद से लिखा हुआ है, ऐसा नहीं है कि कहीं से कॉपी करके आपको दे रहा हूँ, ऐसा नहीं है, कंप्लीट जेन्युइन project है। अब ये डेटाबेस आप देख सकते हो, इसका डेटाबेस विद्याधन नाम का, जिसमें सिक्स टेबल्स हैं, admin, book request, categories, donated book, donor, seeker, ये सारा डिटेल्स यहाँ पे डेटाबेस से फैच हो रही है। तो अब हम बात करते हैं कि बेसिकली जो ये project है इसमें आप अगर इसको बाय करते हैं तो इसको आपको कितना अमाउंट पे करना होगा और क्या-क्या आपको इसमें मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सारी डिटेल्स यहाँ पे डाली हुई हैं, कितना Price है, क्या-क्या चीज़ें आपको मिलेगी, कैसे आप इस project को ले सकते हैं, कैसे आप मेरे से कांटेक्ट करेंगे, कैसे मैं इसको प्रोवाइड करूंगा, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिया गया है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये project है, इसके Price रुपीज़ फाइव हंड्रेड रहेगा, यानी आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करके इस project को, complete project को ले सकते हैं, जिसमें क्या-क्या मिलेगा। बेसिकली इसमें मैं आपको क्या क्या देने वाला हूँ। नंबर वन, आपको complete source code मिलेगा, तो ये पूरा source code है सारा, ये आपको मिलेगा। नंबर टू, आपको यहाँ पे database file मिलेगी, यानी पूरा जो डेटाबेस मैंने आपको दिखाया था वो आपको मिलेगा, database file मिलेगा। नंबर थ्री, आपको project report मिलेगी। यहाँ पे आपको जो project है इसकी रिपोर्ट मैं आपको बना के दूंगा, जो कि वर्ड और पीडीएफ फाइल में होगी। तो एक आपको बेसिक project report यहाँ पे मिलेगी, जो लगभग सात आठ, आठ से दस पेज की होगी, बेसिक project report मिलेगी। नंबर फोर, आपको ER diagram मिलेगा इसका। नंबर फाइव, आपको DFD diagram मिलेगा इसका। तो ये पांच चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ। फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, complete source code, database file, project report, ER diagram, DFD diagram. तो ये पांच चीज़ें मैं आपको इस project में प्रोवाइड करने वाला हूँ जस्ट रुपीज़ फाइव हंड्रेड में। तो ये पेड project है, जो भी इसको बाय करना चाहता है, जो चाहता है कि यार ये मेरे लिए हेल्पफुल हो सकता है, इसको मैं यूज कर सकता हूँ मेरे कॉलेज में एक मिनी project के लिए या मेजर project के लिए, जो खुद से कोई project नहीं बना सकता तो वो बना बनाया project यहाँ पे बाय कर सकता है। मैं कंप्लीट पैकेज जिप फाइल आपको प्रोवाइड करूँगा, आपको कुछ भी नहीं करना, आपको जस्ट बाय करना है और सीधा आप कॉलेज में इसको सबमिट करा सकते हैं। आप एक एज ए मिनी project और मेजर project की तरह इसको काम में ले सकते हैं। कोई भी कॉपीराइट, कोई भी इशू ऐसा नहीं आएगा, आप इसको आसानी से काम में ले सकते हैं। आपको कंप्लीट सारी चीज़ें मैं बना के दूंगा, आपको कुछ भी नहीं करना। source code मैं दूंगा, database file मैं दूंगा, ER diagram मैं दूंगा, DFD diagram मैं दूंगा, project report मैं दूंगा, सब कुछ दूंगा जस्ट रुपीज़ फाइव हंड्रेड में। तो मैं आशा करूंगा ये project आपको अच्छा लगा होगा।
और आपके लिए project अगर हेल्पफुल है तो आप इसको बाय कर सकते हैं। कैसे बाय करेंगे, आपको telegram पे या Instagram पे मुझे मैसेज करना है और मैं वहाँ पे कांटेक्ट करके आपको जैसे ही पेमेंट होगा मैं आपको सारा जिप फाइल है वो आपको मैं telegram पे या जहाँ telegram पे या मेल पे प्रोवाइड करवा दूँगा। यूजुअली मैं telegram पे ही प्रेफर करता हूँ क्योंकि telegram पे मैं आसानी से चीज़ें प्रोवाइड कर सकता हूँ, वो आसान होता है। अ, मेरी Telegram ID और Instagram ID यहाँ पे आप देख पा रहे हो, आपको दिखाई देगी स्क्रीन पे। अ, दोनों, दोनों सेम ही है, Telegram ID और, और Instagram ID दोनों एक ही है। और आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके चेक करोगे तो वहाँ पे भी मैंने सारी डिटेल्स प्रोवाइड की हुई है कि आपको क्या-क्या मिलेगा, कितना प्राइस है, किस तरीके से आपको मुझे मैसेज करना है, क्या मेरा Telegram ID है, सारा आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी चेक कर सकते हैं। और हाँ, अगर आप कोई और project चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं कि सर मुझे ये project चाहिए या सर इस project को बनाइए, तो आपका project अच्छा होगा, टॉपिक अच्छा होगा तो मैं उसको यहाँ पे कंसीडर करूँगा। और अगर आप खुद से कोई और project बनवाना चाहते हैं तो वो भी आप मुझे telegram पे या Instagram पे मैसेज करके अपने डिटेल्स बता सकते हैं। अगर आपके पास सफिशिएंट टाइम है 8-10 दिन का या 10 से 15 दिन का, तो आप जैसा बोलोगे वैसा project भी हम यहाँ पे आपके लिए बना सकते हैं। हाँ, एक और चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, ये project है जो PHP और MySQL का यूज करके बनाया। कई लोग पूछते हैं कि सर इसमें कौन सी लैंग्वेज यूज की गई है, तो PHP और MySQL का यूज करके ये लैंग्वेज बनाया गया है, मतलब कि Backend के लिए PHP and MySQL use किया है और Frontend के लिए यहाँ पे, अ, HTML, CSS और JavaScript को यहाँ पे मैंने काम, काम में लिया गया है। ठीक है, तो मैं आशा करूँगा कि ये वीडियो आपके लिए अच्छी हेल्पफुल लगी होगी और, अ, अगर वीडियो आपके लिए अच्छी लगी तो इसको आप लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट वीडियो के साथ। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and have a nice day.